दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों कल आपके लिए करंट अफेयर की वीडियो आई थी जो कि फरवरी माह की थी। अगर आपने नहीं देखी है तो दोस्तों आप उसे प्लेलिस्ट में आके देख सकते हैं या फिर उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से उसे ज़रूर देख सकते हैं। आज दोस्तों हम देखेंगे इंपॉर्टेंट 20 प्रश्न जो कि आगामी एग्जाम के लिए आपके महत्वपूर्ण होंगे। आपको पता है हर रोज की तरह इसमें 10 क्वेश्चन स्क्रीन पर रहते हैं, 10 क्वेश्चन क्विज के रूप में मौखिक रूप से, जिसका उत्तर आपके मन में सीधे ही आना चाहिए। बाकी जितने भी क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर दिखेंगे उसका उत्तर भी दोस्तों आपके मन में सीधे स्क्रीन पर देखते ही आपके मन में उसका उत्तर आ जाना चाहिए। तो दोस्तों सभी के सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं और कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं। बाकी परीक्षा वाणी आप बुक पढ़ते रहिए, अजय रावत जी की बुक पढ़ते रहिए, और अगर आपने ये दो पढ़ लिए हैं तभी आप और बुक की तरफ जाइए। बाकी आप पहले इन दो बुकों को अच्छे से पढ़िए और जो मैं आपको क्वेश्चन देता हूँ, वीडियो देता हूँ, वो आपकी दोस्तों प्रैक्टिस के लिए हैं, आप हर रोज़ उन्हें प्रैक्टिस के रूप में ले सकते हैं। तो आज का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अब आज हम यहाँ से शुरू कर, करेंगे पाँच सौ तिरपन से। बाकी अभी तक इतने पार्ट आपको प्ले लिस्ट में मिल जाएंगे और डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। तो इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों पहला, ये भी एग्जाम में पूछा गया था कि कौशिक समिति ने प्रस्तावित उत्तराखंड राज्य में कौशिक समिति ने प्रस्तावित उत्तराखंड राज्य में कितने मंडलों की स्थापना की सिफारिश की थी? दो मंडल, तीन मंडल, चार मंडल या फिर इनमें से कोई नहीं। तो कई लोग इसमें तीन मंडल करने वाले हैं तो वो बिल्कुल सही नहीं है, यह आपका गलत हो जाएगा। कौशिक समिति ने प्रस्तावित उत्तराखंड राज्य में कितने मंडलों की सिफारिश की थी? तो दोस्तों ये की थी दो मंडलों की, जो आज आप वर्तमान में देखते हैं दो ही मंडल है हमारे, एक कुमाऊं मंडल और एक दूसरा गढ़वाल मंडल, दो ही मंडल हैं दोस्तों। और कुमाऊं मंडल में आपको भली भांति पता है, बचपन से ही पता है कि कुमाऊं मंडल में छः जिले हैं और गढ़वाल मंडल में सात जिले हैं। और कौशिक समिति का गठन दोस्तों हुआ था कब? उन्नीस सौ चौरानबे में। अब कई लोग उन्नीस सौ तिरानबे कहेंगे, कई चौरानबे, लेकिन जनवरी उन्नीस सौ चौरानबे में इसका गठन हुआ था और मई उन्नीस सौ चौरानबे में रिपोर्ट दी थी। जो एक एग्जाम हुआ था विधि सहायक का, उसमें भी ये पूछा गया था, उसमें उन्नीस सौ चौरानबे उत्तर दिया था। बाकी आप लोग, आप लोगों को इस बारे में कुछ और पता हो तो दोस्तों कौशिक समिति के गठन से संबंधित तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बता सकते हैं। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सैमियर नाट्य क्लब का संबंध है। आपको बताना है कि सैमियर नाट्य क्लब का संबंध है किससे है? भवानी दत्त उनियाल, भुवन नौटियाल, उर्वादत्त जोशी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सैमियर नाट्य क्लब का संबंध हो जाएगा option number A, Bhawani Dutt Uniyal. Bhawani Dutt Uniyal दोस्तों एग्जाम में पूछा गया था, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है, सैमियर नाट्य क्लब। उत्तराखंड में दोस्तों अगर बात करें कि जो ये नाट्य क्लब है ये पहले से ही होते आ रहे हैं, जैसे नाट्य क्लब की पुरानी परंपरा है एक। और गढ़वाल में भवानी दत्त उनियाल ने ही एक जो था कि एक शेक्सपियर ड्रामेटिक क्लब की स्थापना भी इन्होंने की थी, किन्होंने? भवानी दत्त उनियाल ने। और ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, पाँच सौ पचपनवा प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा से स्थान चमोली जनपद में स्थित है, हैं इस तरह से प्रश्न है। चमोली जनपद में ये सभी सभी आपको बताना है कि चमोली जनपद में कौन से इसमें से स्थित हैं। निजमुला घाटी, नंदीकुंड, बर्मा ग्लेशियर या फिर उपरोक्त सभी। दोस्तों ये निजमुला घाटी के बारे में मैंने आपको कमेंट जो कल हो जो वीडियो दी थी करंट अफेयर की, उसमें भी बताया था। निजमुला घाटी हाल ही में चर्चा में रहा था, इसलिए कि यहाँ उत्तराखंड के जो हमारे मुख्यमंत्री हैं वर्तमान, वो पहले मुख्यमंत्री जो निजमुला घाटी में गए थे और निजमुला घाटी में ही मैंने बताया था आपको दुर्मी ताल भी यहीं स्थित है। तो निजमुला घाटी कहाँ स्थित है? चमोली में स्थित है। चमोली के दसौली जो विकास खंड है या ब्लॉक जो भी कहें, चमोली के दसौली विकास खंड में बिल्कुल सही है। नंदी कुंड दोस्तों ये भी चमोली में है और ये आपको याद रखना है, चमोली में नंदी कुंड ये भी है। बर्मा ग्लेशियर ये भी कहाँ है? चमोली में है। तो इस तरह से हमारे उपरोक्त सभी दोस्तों, ज़्यादातर अगर उपरोक्त सभी वाले मिले तो लगभग लगभग आप उपरोक्त सभी टिक कर सकते हैं, बाकी एक नंबर आपका इसमें पक्का हो जाएगा। बाकी बहुत कम चांस रहता है कि दस परसेंट कि उपरोक्त में से सभी वाला गलत हो, तो बड़े एग्जामों में रहता है। बाकी जैसे ग्रुप सी के एग्जाम में आप उपरोक्त सभी मार सकते हैं। निजमुला घाटी चमोली में है और चिनाब घाटी दोस्तों, जिसको कि दूसरी फूलों की घाटी भी कहा जाता है, ये भी एग्जाम में पूछा गया था। बाकी आपको पता है विश्व प्रसिद्ध फूलों की घाटी वो चमोली में है, नीति घाटी चमोली में है और सोल घाटी चमोली में है। बहुत सी घाटियाँ चमोली में आपको मिल जाएंगी, अलकनंदा घाटी, बहुत सी घाटियाँ चमोली में है। ग्लेशियर की बात करें दोस्तों, बर्मा ग्लेशियर शायद कई लोगों ने इसका नाम ना सुना हो, बाकी सतोपंथ ग्लेशियर का नाम सुना होगा, भागीरथी ग्लेशियर का नाम सुना होगा और कलपानी ग्लेशियर का नाम सुना होगा। बहुत से ग्लेशियर हैं ये दोस्तों कहाँ हैं? चमोली में। ये आपको बिल्कुल याद रखना है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नंदी कुंड से याद आया एक और कुंड है जो बद्रीनाथ के पास है, तप्त कुंड, वो आपको याद रखना। तप्त कुंड है तो तप्त है तो दोस्तों गर्म का पानी का होगा, यानी कि ठंडे पानी का मत करना, तप्त है तो ये गर्म पानी का ही कुंड है, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, गढ़वाल हितकारिणी सभा की स्थापना कब की गई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, कई बार एग्जाम में बना है पिछले पेपरों में। गढ़वाल हितकारिणी सभा की स्थापना कब की गई थी? या दोस्तों आपने पढ़ा होगा गढ़वाल यूनियन, गढ़वाल यूनियन या फिर गढ़वाल हितकारिणी सभा। अब कई लोग तो इसी में कंफ्यूज रहते हैं कि स्थापना, कई लोगों ने पढ़ा भी है, स्थापना इनकी एक ही ने की थी, वो कौन थे? तारादत्त गैरोला थे। दोस्तों जो गढ़वाल हितकारिणी सभा थी इसकी स्थापना कब हुई थी इसमें पूछा गया है। इसका ही नाम बाद में क्या हो गया था? गढ़वाल यूनियन हो गया था। अब आपको कंफ्यूजन करने की जरूरत नहीं है, या एग्जाम में आए गढ़वाल हितकारिणी सभा या फिर गढ़वाल यूनियन, दोनों की स्थापना उन्नीस सौ एक में हुई थी। स्थापना किसने की थी? तो तारादत्त गैरोला, तारादत्त गैरोला ने। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। गढ़वाल यूनियन आपके सामने ऑप्शन रहे, प्रश्न रहे या फिर गढ़वाल हितकारिणी सभा रहे, तो दोनों आपको उन्नीस सौ एक में ही बताना है। तो ये इसका सही उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ एक।
दोस्तों, अगर आपको हमारा ये प्रयास पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकन को भी जरूर दबाइए ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आए। और जाते जाते आपको वीडियो को शेयर भी करना है। तो अभी बने रहिएगा दोस्तों, इसी तरह से हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लाते रहेंगे हर रोज़। और परीक्षा वाणी में दोस्तों ये प्रश्न भी आपको आसानी से मिल जाएगा। पर्यावरण मित्र योजना का प्रारंभ हुआ, या आपको बताना है पर्यावरण मित्र योजना 2006, 2005, 2008, 2009। तो पर्यावरण मित्र योजना का प्रारंभ कब हुआ था? तो दोस्तों ये हुआ था 2006 में, 2006 में। और ये शुरू हुई थी दोस्तों श्रीनगर से, श्रीनगर से शुरू हुई थी ये पर्यावरण मित्र योजना। और श्रीनगर कहाँ है? तो श्रीनगर पौड़ी गढ़वाल में, ये आपको याद रखना है। ये हरक सिंह रावत के द्वारा शुरू की गई थी उस समय, हरक सिंह रावत के द्वारा। अगर डेट आएगी तो 11 मार्च 2006, 11 मार्च 2006 अगर डेट आती तो एग्जाम में, तो 2006 पर्यावरण मित्र योजना की शुरुआत पौड़ी से, श्रीनगर से, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। पौड़ी गढ़वाल के श्रीनगर से हुई थी, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कई लोगों के लिए आसान है, जिन्होंने नहीं पढ़ा उनके लिए थोड़ा मुश्किल है। कालसी अभिलेख का संबंध किस राजवंश से है? कत्यूरी, पंवार, कुषाण या फिर मौर्य। तो कालसी दोस्तों सबसे पहले इसका सही उत्तर बता देता हूँ आपको, कालसी अभिलेख का संबंध हो जाएगा मौर्य से, तो ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही है। अब कालसी दोस्तों ये जगह पड़ती है कहाँ? देहरादून में। कहाँ? देहरादून में। और ये है दोस्तों किस नदी के तट पर है? यमुना प्लस टोंस नदी के संगम पर है, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। जो ये मौर्यकालीन कालसी शिलालेख अब होगा किसका है? अशोक का। अशोक का दो सौ सत्तावन ईस्वी पूर्व का है, क्योंकि ये किसका है? अशोक का, ये पूछ लिया गया है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। और इसमें किस भाषा का प्रयोग हुआ है, क्योंकि ये दोस्तों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उस समय अशोक के अशोक ने बौद्ध धर्म स्वीकार किया था, तो बौद्धों की भाषा पाली थी, तो कई जगह प्राकृत मिलेगा तो आप पाली को सही करेंगे, क्योंकि उस समय अशोक ने भी बौद्ध धर्म बाद में अपनाया था, तो इसलिए पाली, क्योंकि दोस्तों एग्जाम में पूछा गया था इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, वरना बताने की कोई ज़रूरत नहीं थी। पाली। और इसमें लिपि कौन सी है, तो ये भी एग्जाम में कई बार बना है, एसएससी हो या कोई और एग्जाम हो, लिपि इसमें ब्राह्मी है, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। और इसमें आपने पढ़ा होगा कि बुक में जो यहाँ के निवासियों के लिए पुलिंद तथा इस क्षेत्र के लिए अपरांत शब्द का प्रयोग किया गया है अशोककालीन शिलालेख में, जो कि कालसी स्थित है, तो अशोककालीन अभिलेख ये मौर्य वंश से संबंधित हो जाएंगे, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड की दूसरी राजभाषा है कुमाऊनी, गढ़वाली, संस्कृत या फिर उर्दू।
तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों उत्तराखंड की दूसरी राजभाषा है ऑप्शन नंबर सी, जिसको कि जनवरी 2010 में घोषित किया गया था। हिमाचल प्रदेश की भी दूसरी राजभाषा संस्कृत है, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। हिमाचल भी देवभूमि है और हमारा उत्तराखंड भी देवभूमि कहा जाता है, ये आपको भली बात ही पता है। उर्दू दोस्तों उत्तर प्रदेश की दूसरी राजभाषा है। और उर्दू किस भाषा का शब्द है, अब कहेंगे आप हिंदी में शुरू, तो उर्दू दोस्तों तुर्की भाषा का शब्द है, क्योंकि कई बार एग्जाम में पूछा गया है और मैंने भी आपको हिंदी की वीडियो में बताया है उर्दू किस भाषा का शब्द है, तुर्की भाषा का। अभी जो हाल ही में एक साल पहले एग्जाम हुआ था कनिष्ठ सहायक का, उसमें पूछा गया था कि पहला ही प्रश्न था कि उर्दू किस भाषा का शब्द है, तो तुर्की भाषा का हो जाएगा, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न है पद्मश्री शिवानी, पद्मश्री शिवानी गौरा पंत थी लेखिका, वैज्ञानिक, दार्शनिक या फिर इतिहासकार। तो ये आपको इसका सही उत्तर आपको बताना है। तो गौरा पंत शिवानी दोस्तों ये लेखिका हैं, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। लेखिका के साथ दोस्तों अगर आए कि उपन्यासकार, तो माना और लेखिका ना रहे ऑप्शन में तो उपन्यासकार रहे अगली बार से, क्या पता आयोग ने एक बार तो इस तरह से पूछ लिया, अगली बार उपन्यासकार दे दे और या फिर आपके सामने दे दे लेखिका, उपन्यासकार, या फिर और दे दे कथाकार दे दे, तो तब भी आपके सामने वही उत्तर आपको करना है, लेखिका, कथाकार, उपन्यासकार में से। तो ये आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इनका जन्म दोस्तों कई बार एग्जाम में पूछा गया है, गौरापंत शिवानी का 1923 में हुआ था, बिल्कुल आप याद रख लेना। जैसे महादेवी वर्मा का जन्म पूछा गया था, जो हाल ही में एग्जाम हुआ था उसमें पूछा गया था 1907 में, और गौरापंत शिवानी का जन्म 1923 में कहाँ, राजकोट में, राजकोट गुजरात में, पर मूल रूप से अल्मोड़ा की थी, क्योंकि एग्जाम में पूछा गया था, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। बाकी दोस्तों इनकी रचनाएं आपको पता हो तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। बाकी मैं कुछ एक आध रचना आपको बता देता हूँ, गहरी नींद, विषकन्या और चौदह फेरे। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये भी पूछा गया था, उत्तराखंड में सर्वप्रथम किस औषधीय पौधे की खेती की गई, ये आपको बताना है। जीरेनियम, कुटकी, बेलाडोना या फिर पायरेथ्रम। तो ये आपको बताना है दोस्तों, उत्तराखंड में सर्वप्रथम किस औषधि पौधे की खेती की गई थी, तो आपका वेलाडोना आपका बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। ये 1903 में बुक में आपको परीक्षावाणी में आसानी से मिल जाएगा। उत्तराखंड में सर्वप्रथम औषधि पौधे की खेती वेलाडोना की 1903 में, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। उत्तर प्रदेश कृषि निदेशालय के निदेशन में ये किया गया था उस समय। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन ये भी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में सीधे सीधे बना था प्रश्न, कौन एक कुमाऊनी रचनाकार नहीं है? गंगादत्त उप्रेती, शिवदत्त सती, कुमानी पंत, लीलानंद कोटनाला।
कौन एक कुमाऊनी उपन्यासकार ने गंगादत्त उप्रेती, बिल्कुल है दोस्तों। शिवदत्त सती, गुमानी पंत, इनका जन्म भी काशीपुर में ही हुआ था, तो ये भी हमारे यहीं के हो जाएंगे कुमाऊनी। और लीलानंद कोटनाला, ये हो जाएंगे दोस्तों कहाँ से, हमारे गढ़वाल के। तो कुमाऊनी पूछा है तो कुमाऊनी में ये तीन है, लीलानंद कोटनाला, ये हो जाएंगे दोस्तों कहाँ से, गढ़वाल से। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तो ये दोस्तों हमारे दस क्वेश्चन सही हो गए। अब आप तैयार रहिए ग्यारहवें क्वेश्चन जो कि आपके मौखिक रूप से क्विज के लिए आप लोग तैयार रहिए। टाइम की बात करें तो तेरह मिनट में दस क्वेश्चन आज हो गए हैं। किसी दिन पंद्रह मिनट लग जाते हैं, किसी दिन सोलह मिनट, पर आप आज जल्दी हो गया। तो ग्यारह प्रश्न शुरू करते हैं, आप लोग बिल्कुल तैयार रहिए। हो सके तो इसका आपको आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। पहला प्रश्न है कि उत्तराखंड में पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है। मैंने पहले भी आपको बताया था, एग्जाम में भी पूछा गया है और इम्पोर्टेंट भी है। उत्तराखंड में पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों, उत्तराखंड में पुरातत्व का जनक कहा जाता है हेनवुड को। हेनवुड को। हेनवुड ने अठारह सौ छप्पन में देवीधुरा से महापाषाणकालीन अवशेषों की खोज की थी, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तो ग्यारह प्रश्न हो गया। एक बार फिर से बता देता हूँ, उत्तराखंड में पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है? तो हेनवुड को। बारहवां प्रश्न सुनिए कि व्यक्तिगत सत्याग्रह, व्यक्तिगत सत्याग्रह हेतु राज्य में पहली बैठक कहाँ हुई थी? व्यक्तिगत सत्याग्रह, व्यक्तिगत सत्याग्रह हेतु राज्य में पहली बैठक कहाँ हुई थी? तो ये आपको बिल्कुल बताना है दोस्तों। व्यक्तिगत सत्याग्रह हेतु उत्तराखंड में पहली बैठक कहाँ हुई थी? तो हुई थी डाडा मंडी। डाडा मंडी कहाँ है? यह है पौड़ी में। एक क्वेश्चन मैंने इस तरह से भी बनाया था कि डाडा मंडी कहाँ है, तो पौड़ी में। यहाँ हुई थी कब? उन्नीस सौ चालीस में। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, VPDO के एग्जाम में भी ये पूछ लिया गया था। सत्याग्रह है दोस्तों, अब सत्याग्रह में कौन सी संधि होगी, हिंदी भी मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कोई भी चीज़ आती है दोस्तों, जैसे मैंने आप अभी पिछले वीडियो में बताया था कि उर्दू आया, सीधे हिंदी से भी जोड़ के देख लिया, तो आप भी ऐसा क्या करें कि आपको भी बहुत फायदा होगा। जैसे सत्याग्रह, ये भी एग्जाम में पूछ लिया गया था, इसका संधि विच्छेद करेंगे दोस्तों, ये होगा सत्यधन आग्रह, सत्यधन आग्रह। तो ये होगा एक बार फिर से सत्यधन आग्रह। अब दोस्तों ये होगी अ और आ मिलके बनेगा आ, तो इसमें कौन सी संधि हो जाएगी? तो ये हो जाएगी दीर्घ संधि। अगला प्रश्न है तेरहवां प्रश्न, अभी आपको जाना नहीं है, और अगर, अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो एक लाइक जरूर कर दें। अगला प्रश्न है कि दोस्तों उन्नीस सौ अठारह में, उन्नीस सौ अठारह में देहरादून में होम रूल लीग की शाखा किसने स्थापित की? परीक्षा वाणी में बिल्कुल आपको मिल जाएगा। उन्नीस सौ अठारह में देहरादून में होम रूल लीग की शाखा किसने स्थापित की, स्थापित की? तो इसका सही उत्तर है स्वामी विचारानंद सरस्वती। स्वामी विचारानंद सरस्वती, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा। उन्नीस सौ अठारह में देहरादून में होम रूल लीग की एक शाखा इन्होंने स्थापित की थी उन्नीस सौ अठारह में। तो चौदह प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, ये भी मैंने आपको स्टार्टिंग में कराया था, पंडित जे एल नेहरू।
पंडित जे एल नेहरू के जन्म दिवस, अब इनका जन्म दिवस कब होता है आपको भली बात ही पता है, चौदह नवंबर को। तो क्वेश्चन सुनिए, पंडित जवाहरलाल नेहरू के जन्म दिवस के अवसर पर शुरू होने वाला ऐतिहासिक मेला जिसकी शुरुआत 1943 के आसपास हुई थी, वह कौन सा मेला है, ये आपको बताना है। 1943 से तो आपके मन में आ ही गया होगा इसका सही उत्तर, तो ये हो जाएगा, आपने बिल्कुल सही सोचा, गौचर मेला, जो कि कहाँ लगता है तो दोस्तों चमोली में। शुरुआत 1943 में हुई थी। कमिश्नर कौन था? तो कमिश्नर था बर्नेडी। तो इतना आपने जाना। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों अभी तक आपने मैंने जितने पार्ट भी आपको दिए हैं उत्तराखंड हिंदी, तो आपको निश्चित रूप से मुझे लगता है कि आपको ज़रूर फायदा हुआ होगा। आप बाकी आप बुक से पढ़ते रहिए, इन वीडियो का आप जो मैं आपको देता हूँ इन्हें आप सिर्फ आपको प्रैक्टिस के रूप में लेना है। अगला प्रश्न है कि पर्वतीय राज्य परिषद, पर्वतीय राज्य परिषद का गठन कब हुआ था, ये आपको बताना है। पर्वतीय राज्य परिषद का गठन कब हुआ था, तो ये भी आपको आसानी से मिल जाएगा बुक में, 24-25 जून उन्नीस सौ सड़सठ में। 24-25 जून उन्नीस सौ सड़सठ में, कहाँ? रामनगर में, रामनगर में। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है सोलहवां, हिमालयन डिस्ट्रिक्ट गजेटियर, तो ये भी आपको मिल जाएगा। हिमालय डिस्ट्रिक्ट गजेटियर पुस्तक किसकी है, तो आपने इसका सही उत्तर बताया एटकिंसन, एटकिंसन। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा एटकिंसन, हिमालयन डिस्ट्रिक्ट गजेटियर। सभी क्वेश्चन इंपोर्टेंट है। सत्रहवां प्रश्न है पिनाकेश्वर, लास्ट में स्वर आ गया तो समझ जाइए कि भगवान भोलेनाथ। पिनाकेश्वर महादेव मंदिर कहाँ है? पिनाकेश्वर महादेव मंदिर कहाँ है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों, आप लोगों ने भी सही दिया, बागेश्वर में। पिनाकेश्वर मंदिर कहाँ है? बागेश्वर में। बाकी दोस्तों कल शाम को आपके लिए उत्तराखंड की वीडियो जरूर आएगी और मॉर्निंग में आपके लिए जो उत्तराखंड सचिवालय रक्षक के अभी फॉर्म भरे जा रहे हैं उसका जो पिछला पेपर हुआ था वो मैं आपको देने वाला हूँ। पचास क्वेश्चन एक पार्ट में रहेंगे, पचास क्वेश्चन फिर परसों को वो आपके लिए वीडियो आएगी। तो पिनाकेश्वर महादेव कहाँ था दोस्तों? बागेश्वर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है बिल्कुल आसान, ये भी आपको बुक में आसानी से मिल जाएगा। खटीमा गोलीकांड कब हुआ था? हो सके तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखते रहिए या आप नोट्स बना रहे तो अपनी कॉपी में जरूर लिखते रहिए। खटीमा गोलीकांड कहाँ कब हुआ था, तो ये आपको बताना है। इसका सही उत्तर आपने बिल्कुल सही दिया, एक सितंबर उन्नीस सौ चौरानबे को। खटीमा गोलीकांड कब हुआ था? तो दोस्तों एक सितंबर उन्नीस सौ चौरानबे को। अगला प्रश्न है उन्नीसवां कि मध्यकालीन प्रशासनिक व्यवस्था में हंडियाल क्या था? मध्यकालीन प्रशासनिक व्यवस्था में हंडियाल क्या था? इस एक प्रकार का कर, एक प्रकार का दंड, एक तरह इस तरह से कुछ एग्जाम में बना था। तो मध्यकालीन न्यायिक व्यवस्था में दोस्तों हंडियाल क्या था? तो एक प्रकार का यह था दंड। तो ये आपने जान लिया। पढ़ते हैं आज के आखिरी क्वेश्चन की तरफ। इसके बाद आप बताइए कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए। टिहरी रियासत के किस शासक ने वादियों से शुल्क लेने की प्रथा चलाई?
एक बार फिर से बता देता हूँ, टिहरी रियासत के किस शासक ने वादियों से शुल्क लेने की प्रथा चलाई? तो इसका सही उत्तर है सुदर्शन शाह। सुदर्शन शाह। तो इतने क्वेश्चन आपने जान लिए दोस्तों। बाकी मिलेंगे कल एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। बाय बाय, मिलेंगे कल।